नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है अंशल शर्मा और आप देख रहे हैं अंश फ्लोक्स दोस्तों क्या आपको कभी आपने सोचा है कि आपकी गाड़ी में जो एवरेज दिखाता है M.I.D. डिस्प्ले वो कितना एकुरेट होता है एक्चॉल से और कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि इसके भरोसे आप चले हो और आपको दोका हो गया हो तो दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि इसकी जो एकुरेसी है जो माइलेज यहां पर दिखाता है M.I.D. डिस्प्ले में वो कितनी होती है एक्चॉल एवरेज आप अपनी कार का कैसे निकाल सकते हैं एक बार यह जरूर करना चाहिए आपको कि अपनी कार का एक्चॉल एवरेज किस तरीके से कितना आ रहा है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक तरीका क कैसे आप अपनी कार का एक्चॉल एवरेज पता कर सकते हैं और आपको बताऊंगा कि वो कितना डिफरेंस है मेरी जो M.I.D. डिस्प्ले में दिखा रहा है एवरेज उस से तो चलिए दोस्तों करते हैं शुरू एक शॉर्ट तरीका है मैं शॉर्ट तरीके से करूँगा हला आप तक ही मुझे इसमें टेल डलवाना है पहले आप कार में फ्यूल डलवा लीजिए उपर बिलकुल उपर तक और इसको ट्रिप को जीरो कर दीजिए और उसके बाद दुबारह से सेम पैट्रोल पंप सेम मशीन पैट्रोल पंप सेम मशीन में इसलिए कहूंगा विकॉजुज क्या होता है कि कई जगा जैसे गाड़ी के कही थोड़ा सा उपर ल र कीटल में चैक कर रही हो तो सेम पैट्रोल पंप चिस पहले तक और आपको जतना फ्यूल आता है उसकी रेडिंग लीजिए जतना फ्यूल आता है वो आपको पता चल जाएगा उससे calculate करके कि इसका actual average कितना है उसको आप match करा सकते है M.I.D. display से जैसा कि मैं इस वीडियो में कराने वाला हूँ और long term ये है कि आप कम से कम 500-600 km या जितना भी आपका tank जब दुबारा empty हो जाए तब तक आप उसको चलाएए और दुबारा empty होने के बाद उसको चेक कीजिए तो आपको overall पता चल जाएगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं मैं पहले तरीके से करना मैं पहले वाला method को follow करता हूँ और शुरू करते हैं और देखते हैं कि कितना गाड़ी में आता है average तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि इसका टैंक लगबख खाली होने वाला है और फुल टैंक कराई थी मैंने उसके बाद ट्रिप करती है और 624.8 km चली है जिस 624 का average दिखा रही है 21 km पर लीटर का तो अब ये चेक करेंगे हम कि ये जो MID display में average आता है वो accurate है या नहीं तो आप मैं फिर से इसमें full tank कराने वाला हूँ और अब की बार मैं full tank कराऊंगा बिल्कुल उपर तक चेक करके और उसके बाद हम चेक करेंगे कल कि किस हिसाब से इसमें average ये दिखाता है कितना accurate है ये यहाँ पर जो MID display में दिखा रहा है mileage ये कितना accurate है तो चलिए कराते हैं इसमें full tank और पिछली बार जब मैंने full tank कराया था तो आप देख सकते हैं इसमें इसमें कराया था मैंने 11.02 में और 32.86 लीटर आया था डीजल इसमें 32.86 35 लीटर का इसका fuel tank capacity है अब देखते हैं आज कितना आता है तो चलिए करते हैं फुल कर दो गया फुल कर दो गया फुल कर दो गया डीजल डीजल डारेटे आच कर दो जिरो जिरो फुल कर ना उपर तक है फ्लैस बजा दो फ्लैस मनाएं फ्लैस मना है 31.2 अब इसको जो है तब तो मुझे क्या जिलानी काड़ेगी कियो करो कि दीरे दीरे करना है कि किसी और की गाड़ी है कि गाड़ी किसी और की इतना आगे है ना अब मैं कल बहुत कि अब तुमसे कल भी इतना ही बरना थीक है कितना है यह यह 31.8 थीक है कर दो जरासा और कर दो और पूरा चबीस ही हो जाएगा यह तो अब यह हुआ इतना बाकि अब कल देखेंगे इतना यहां तक ही बरवाएंगे भया से इसके गैट तक तो दोस्तों अब हो गया टैंक जीरो अब देखते हैं कितना एवरेज आया इसको चला के कल फिर से बरवाएंगे वहीं तक जहां तक आज बरवाया है तब पता चलेगा एक्जेक्ट यह जो एमाईडी में एवरेज दिखाता है और जो एवरेज एक्चुली में होता है उसमें कितना डिफ्रेंस है और चलिए तो दोस्तों मॉर्निंग में हमने स्टार्ट कर दिया है और अभी आप देख सकते हैं दो पॉइंट चार क्लो मिटर चलिए गाड़ी सिटी में चला रहे हैं और एसी ओन है देखते हैं कैसा आता है अभी अगर मैं चेक करूं इसका कितना दिखा रहा है तो अभी यह बारे पॉइंट नौ दिखा रहा है अभी यह बारे पॉइंट नौ का एवरेज दिखा रहा है शो कर रहा है बट देखते हैं शाम तक चेंज होता है इतना जोगा कि अभी रोड काफी खराब है गाड़ी सेकिंड गेर पर ही चल रही है गाड़ी हम मौडरेट कंडिशन में चलाएंगे जैसे नौर्मली में चलाता हूँ कोई बहुत ज़्यादा कम रप्यम पे या ज़्यादा रप्यम पे नहीं चलाऊंगा और रोड कंडिशन आप देखी सकते हैं क्या हालत है ऐसे में क्या ही एवरेज एक्सपेक्ट करेंगे क्या है झाल झाल तो अभी दोस्तो मैं पहुँच गया हूँ और चली है गाड़ी 34.2 km और एवरेज चेक करें तो यहें दिखा रहा है 20.2 का कंडिशन आपने देखी है कैसे कंडिशन में गाड़ी चली है सिटी में 20.2 का एवरेज यहां पर दिखा रही है बागी रात को देखते हैं तो दोस्तो अब चलते हैं वापस यह 34.2 km दिखा रहा है अभी वही मॉर्निंग में जो था अब वापस चलते हैं और वापस चलके फिर तेल डलवाएंगे इसमें और मैच करेंगे के यह जो यहां पर दिखाता है अवरेज उससे जो एक्चल है उसमें कितना डिफरेंस आता है चलिए शुरू करते हैं करते हैं तो दोस्तो हम आगे हैं पैट्रोल पंपे और गाड़ी हमारी चल गई है तो यह देखिए यह चल चुके है 60.5 किलो मिटर और जो एवरेज यहां पर मिडी में शो कर रहा है वो है 19.1 किलो मिटर पर लेटर चलिए अब देखते हैं इसमें और फिल कराते हैं कि कितना और आता है तो उससे एकुरेट आवरेज ना पता लगेगा घर झाहल मिटर छोगरेजिव झाहल मिटर प्तुम प्रिश्कार है तो जाँ जिए यहाल मिटर छोगरी गाल मिटर पीया है तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें आया है डीजल 2.77 लिटर और इसके हिसाब से अगर लगाया जाए तो एवरेज 21 से उपर का आ रहा है और यहां पर एवरेज दिखा रहा है 19.1 तो जो एक्ट्वल एवरेज है वो इससे ज्यादा आ रहा है तो दोस्तों देखा आपने मेरी गाड़ी में जो एवरेज दिखा रहा है वो दिखा रहा है 19.1 और जो आ रहा है वो आ रहा है 21.8 के आराउन तो जो भी है बिल्कुल आपके सामने है जिन कंडिशन में मैंने गाड़ी चलाई है जिन कंडिशन में रनिंग हुई है वो सब प्रेंस है M.I.D. में और एक्चॉल में सर्प्राइजिंगली एक्चॉल में एवरेज जादा आ रहा है M.I.D. डिस्पले के अकॉर्डिंग तो दोस्तो कैसा लग आपको ये वीडियो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जुरूर बताईए आपके पास भी कोई और इसके अलावा तरीका है जिससे आप चेक कर सकते हैं तो प्लीज मुझे बताईए कमेंट सेक्शन में ताकि और लोगों को भी हल्प मिल सकें मेरे वीडियो बनाने का मोटीव ही ये होता है कि लोगों को एजुकेट हों मेरे बताई जो बताईए